दोस्तों STUDY91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं 9 अप्रैल के सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्नों को। चलिए देखते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से प्रश्न हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। याद रखिएगा STUDY91 की टीम की तरफ से दोस्तों किताबें भी लॉन्च की गई, जिसमें लेखपाल परीक्षा के लिए दोस्तों ये 4 सेट हैं जो आप परचेज कर सकते हैं। या तो आप इन किताबों को अपने नज़दीकी बुक स्टोर से परचेज कर सकते हैं, या अगर किसी तरह की दिक्कत है तो आप इन्हें ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ये किताबें सिर्फ चार सौ रुपए में 4 किताबें, जी हाँ दोस्तों, आपके घर तक पहुंचा के दी जा रही हैं। आपको इसके लिए ट्रैकिंग आईडी भी दिया जा रहा है कि भाई देख लीजिए कि आपकी किताब कहां पहुंची है। ठीक है, तो आप इन किताबों को अपने घर पर मंगा सकते हैं। और वीडियो परीक्षा के लिए भी दोस्तों किताबें जारी की गई हैं, जिसमें एक किताब पर एक किताब निःशुल्क आपको दिया जा रहा है, जिसमें मॉडल टेस्ट पेपर की किताब है दोस्तों, आप इसे भी परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आ, कुल इतनी किताबें हैं और ये हमारे हेल्पलाइन नंबर है, इन पर कॉल करके आप किसी तरह की जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ STUDY91 की टीम के द्वारा कई सारे ऑनलाइन कोर्स भी चल रहे हैं, तो अगर आप किसी भी कोर्स की तैयारी करें जो कि यहाँ पर लिखे गए हैं तो आप इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज के प्रश्नोत्तर का श्रृंखला, और एक एक प्रश्न पढ़ते हैं और देखते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट यहाँ पर दिए गए हैं। हाल ही में किस राज्य में सरहुल महोत्सव 2022 मनाया गया? जी हाँ दोस्तों, अभी इसके पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था गणगौर महोत्सव के बारे में। किसके बारे में पढ़ा था? गणगौर महोत्सव के बारे में। और तब मैंने बताया कि गणगौर महोत्सव माता गौरी की पूजा की जाती है और ये अभी हाल ही में मनाया गया दोस्तों राजस्थान राज्य में। और आज आपका सवाल आ गया दोस्तों सरहुल महोत्सव। आपसे परीक्षा में भी दोस्तों सरहुल महोत्सव कई बार पूछा गया है। याद रखेगा सरहुल महोत्सव मनाया जाता है झारखंड राज्य में। कहां पे मनाया जाता है? झारखंड में। तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर 2 यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा, झारखंड राज्य में। और कब मनाया जाता है दोस्तों? ये नया वर्ष जो शुरू हुआ है दोस्तों चैत्र माह में। याद रखेगा इसे हर चैत्र माह में जब नया साल शुरू होता है, हिंदी महीने का नया साल, तब ये सरहुल महोत्सव मनाया जाता है। तो आगे इसी के बारे में दोस्तों डिटेल दिया गया, आप चाहें तो इन सारी चीजों को पढ़ सकते हैं। ठीक है, लिख रहा है सरहुल झारखंड में कई जनजातियों द्वारा मनाया जाता है, लेकिन विशेष रूप से यह मुंडा जनजाति और हो जनजाति और उरांव जनजातियों के द्वारा इसको मनाया जाता है। कौन कौन सा? मुंडा जनजाति, हो जनजाति और उरांव जनजातियों के द्वारा खास करके मनाया जाता है। बाकी की तो और भी जनजातियां इसमें हिस्सा लेती ही लेती हैं। ठीक है, ये सभी चीजें आप याद रखेगा, अच्छा सवाल है आपके लिए। ठीक है, चलिए, ओहो, वो जो स्लाइड एक हम लोग पढ़ते हैं आर्ट एंड कल्चर से जुड़े ढेर सारे सवाल वाली स्लाइड कहाँ चली गई भाई? एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए। ओ शिट, लगता है थोड़ा सा टेक्निकल एरर हो गया। हालांकि इस तरह का एरर कभी होता नहीं है, बट मुझे लगता है थोड़ा सा एरर होगा। चलिए कोई बात नहीं दोस्तों, तो आ, पढ़ लेते हैं अगला सवाल। आ, हम लोग डेली क्या करते हैं, जो लोग नए हैं मैं उनको बता देना चाहता हूं कि हम लोग डेली ऐसे 10-15 सवालों का रिवीजन करते हैं कि आर्ट एंड कल्चर से जुड़े कौन-कौन से सवाल हाल फिलहाल में चर्चा में रहे हैं, उन पर एक बार चर्चा हम लोग जरूर करते हैं। ठीक है, चलिए आज नहीं है कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। सही जोड़े का मिलान करना दोस्तों, द मेवरिक इम्पैक्ट। द मेवरिक इम्पैक्ट दोस्तों जो किताब है इसमें नैस्कॉम के बारे में दोस्तों, नैस्कॉम की स्थापना के बारे में दोस्तों बताया गया है, याद रखेगा, ठीक है, कि कब नैसकॉम बना। ये एक सॉफ्टवेयर कंपनी आप इसे मान सकते हैं। मेवरिक इफेक्ट जो किताब है दोस्तों, इसे लिखा है हरीश मेहता जी ने। किसने लिखा है? हरीश मेहता जी ने। डिकोडिंग क्या लिख रहा है दोस्तों? अच्छा मिलान कीजिए, ठीक है। और दूसरा दोस्तों डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम दोस्तों ये जो किताब है इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है अश्विनी श्रीवास्तव जी ने। बिरसा मुंडा जनजाति नायक के ऊपर दोस्तों किताब लिखा है आलो आलोक चक्रवाल जी ने, आलोक चक्रवाल जी ने, ठीक है। और क्वीन ऑफ फायर जो किताब है देविका रंगाचारी ने लिखा है। तो एक बार मिलान कराइए क्या बनेगा? पहला बनेगा डी, दूसरा बनेगा ए, तीसरा बनेगा बी और चौथा बनेगा सी, यानी डी ए बी सी आपका सही जवाब हो जाएगा। ये आप यहां से सही कर लीजिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही जवाब हो गया, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, जैसा कि मैंने बताया कि द मेवरिक इफेक्ट किताब लिखा गया हरीश मेहता जी के द्वारा, ठीक है। और इसमें 1970 और 80 के दशक में एक बैंक ऑफ ड्रीमर ने नैसकॉम बनाने और भारत में IT क्रांति लाने का दोस्तों मार्ग प्रशस्त किया था। ये उसी के बारे में दोस्तों क्या करती है किताब बताती है और खास करके नैसकॉम के जीवन के बारे में एक तरह से बताती है, आप याद रखिएगा। हरीश मेहता की बात करें तो ये अनवार्ड टेक्नोलॉजी लिमिटेड के संस्थापक हैं और कार्यकारी अध्यक्ष हैं और ये काफी समय तक नैसकॉम के संस्थापक सदस्य भी रहे हैं, इसलिए इनको काफी उसके बारे में पता है। तो इस किताब में यही बताया गया, ठीक है, इसको याद रखेगा, आपके लिए अच्छा सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। एक बार सही जोड़े का मिलान कीजिए कि भारत की जीडीपी दर का अनुमान किसने कितना लगाया है। अगर मैं आज की बात करूं दोस्तों तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने दोस्तों अभी नया अनुमान जारी किया है कि भारत की जो ये दर रहेगा दोस्तों, जो यहां पर दर रहेगा वो कितना है, फिक्की का कितना है, तो याद रखेगा। इसी तरह आईसीआर का कितना है, ओईसीडी का कितना है, ये सारी चीजें आपको बताना है, ठीक है। तो अभी जो नया दर यहां बताया है ADB ने दोस्तों, बताया है सात परसेंट। कितना बताया? सात। इसको एडिट करके दोस्तों साढ़े सात कर लीजिए, ये भी रेंज चल रहा है दोस्तों सात से साढ़े सात, याद रखेगा, ठीक है। फिक्की ने जो बताया था दोस्तों सेवन पॉइंट फोर परसेंट का था, इसको याद रखेगा। आईसीआर ने दोस्तों सेवन पॉइंट टू परसेंट का बताया था, ओईसीडी ने दोस्तों आठ दशमलव एक का बताया था और सबसे ज्यादा फिच रेटिंग ने बताया था कितना, आठ दशमलव पांच, ठीक है। तो यहाँ पे मैच कराएंगे तो क्या बनेगा दोस्तों, पहले बनेगा सी, फिर बनेगा डी, फिर बनेगा ए, फिर बनेगा ई, फिर बनेगा लास्ट में बी। तो सी से शुरू होगा, बी पे समाप्त होगा, सी से शुरू होकर बी पे समाप्त, यहाँ भी क्या होगा सी डी ए ई बी है। तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक सी डी ए ई बी याद रखेगा, ये आपका सही हो जाएगा। यहां पर थोड़ा सा आप चेंज कर लीजिए दोस्तों, ये सात से साढ़े सात परसेंट रखिएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए यहां पे मैं बताऊं कि यहां पर देखिए सात परसेंट सामूहिक रूप से है और भारत की जो जीडीपी दर स्पेशली दोस्तों साढ़े सात परसेंट की वृद्धि का अनुमान लगाया है।
आठ परसेंट कहा है कि अगला फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार फाइनेंशियल ईयर 2024 जब चलेगा उसमें आठ परसेंट, फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए साढ़े सात परसेंट। ये सामूहिक रूप से जो एशिया की अर्थव्यवस्थाएं चल रही उनके लिए दोस्तों सात परसेंट कहा गया था, जबकि भारत के लिए स्पेशली कितना है, साढ़े सात परसेंट है। तो इसको भी आप याद रखिएगा, भूलिएगा मत, ठीक है। एशियाई विकास बैंक की बात कर दें, एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात कर दें, ADB की, तो इसका मुख्यालय दोस्तों मनीला में है, फिलीपींस मनीला में। अड़सठ देश दोस्तों इसके सदस्य हैं। 1966 में दोस्तों इसकी स्थापना हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। और मत्सु आशाकावा दोस्तों इसके क्या हैं, वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। लिख रहा विश्व स्वास्थ्य दिवस और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की उल्टी गिनती के पचहत्तरवें दिन आयुष मंत्रालय द्वारा योग महोत्सव का आयोजन दोस्तों कहां पे किया गया? याद अच्छे बताइए पहले आयुष मंत्री कौन है, वर्तमान में आयुष मंत्री कौन है? आप सभी को पता होगा सर्बानंद सोनोवाल। कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, याद रखिएगा। ये पहले असम के मुख्यमंत्री थे, ठीक है। अब क्या हो गया दोस्तों, इनके पास दो दो मंत्रालय है, एक आयुष मंत्रालय है, एक बंदरगाह एवं जहाजरानी मंत्रालय भी है, ठीक है। और ये योग महोत्सव का आयोजन दोस्तों अभी कहाँ किया गया? तो ये आयोजन किया गया दोस्तों लाल किला नई दिल्ली में, ठीक है। बाकी के ऑप्शन आपके सामने जो दिए गए वो गलत हैं, कोई लेना देना नहीं, मैंने जानबूझकर ऐसे ऑप्शन बनाए कि आप गलती करें, ठीक है। तो याद रखिएगा ये योग महोत्सव अभी तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाएगा दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है इक्कीस जून को, इक्कीस जून को मनाया जाता है, जिस दिन याद रखिएगा पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। क्या होता है उत्तरी गोलार्ध में? क्या होता है दोस्तों? उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है, सबसे बड़ा दिन होता है उत्तरी गोलार्ध में, याद रखिएगा 21 जून को यह मनाया जाता है, ठीक है। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है, उसकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और तब यह शुरू किया गया योग महोत्सव कहां पर? लाल किला नई दिल्ली में। यहां दोस्तों बातें देखी गई हैं। हाँ, मुख्य अतिथि दोस्तों कौन है? तो याद रखिएगा जो हमारे वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला जी, ये यहां पर क्या दोस्तों मुख्य अतिथि के रूप में आ रहे हैं, इसको भी याद रखिएगा। बाकी की बातें यहां पर लिखी गई हैं, आप चाहे तो पढ़िए और इत्मीनान से तैयारी कीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, के के बिरला फाउंडेशन के बारे में बात करते हैं। कह रहा के के बिरला फाउंडेशन द्वारा सरस्वती सम्मान 2021 किसे दिया गया? सरस्वती सम्मान अगर नारायण प्रधान की बात करें दोस्तों तो इनको बिरला पुरस्कार अभी दिया गया था के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। बिरला पुरस्कार किसे दिया गया था हाल ही में? याद रखेगा नारायण प्रधान जी को दिया गया था। दया प्रकाश सिन्हा का नाम आया था दोस्तों, इन्हों इनको जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, इसके लिए इन्हें जाना जाता है। और हिमांशु वाजपेयी को साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार दिया गया, साहित्य साहित्य युवा साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार, साहित्य अकादमी, साहित्य अकादमी का ही दोस्तों युवा पुरस्कार जो है, युवा पुरस्कार ये दिया गया था, याद रखेगा किसे दिया गया था दोस्तों युवा पुरस्कार? ये हिमांशु वाजपेयी को। यहाँ जो आपका सही जवाब है ये रामदरस मिश्रा जी हैं, याद रखेगा, जिन्हें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया। सरस्वती सम्मान में दोस्तों पदक दिया जाता है और क्या दिया जाता है, 15 लाख रुपए दिए जाते हैं, ठीक है। सरस्वती सम्मान याद रखिएगा ये किसे दिया गया, तो राम दरस मिश्रा जी को दिया गया। सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, सरस्वती सम्मान, बिरला पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, इस तरह के बहुत सारे सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसको पढ़िएगा दोस्तों। यहाँ देखिए बाकी बातें लिखी गई हैं। अच्छा, इनकी एक कविता संग्रह है, याद रखिएगा, और ये प्रोफेसर हैं, ठीक है। आ, मैं तो यहाँ हूँ, मैं तो यहाँ हूँ, इसी रचना के लिए दोस्तों इन्हें सरस्वती सम्मान दिया गया। कई बार क्वेश्चन घुमा फिरा के आपके सामने देता है कि भाई सरस्वती सम्मान किस रचना के लिए दिया जाता, दिया गया, या रामदरस मिश्रा की किस रचना के लिए दिया गया, तो याद रखिएगा मैं तो यहाँ हूँ, मैं तो यहाँ हूँ, इस रचना के लिए दोस्तों इन्हें दिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। और बाकी आपको बता ही दिया गया कि पंद्रह लाख रुपए नगद पुरस्कार, प्रशस्ति पत्र, ये सब इसके साथ भेंट किए जाते हैं, तो इसको भी याद रखिएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री उद्यमी क्रांति योजना शुरू किया गया? मुख्यमंत्री उद्यमी क्रांति योजना, आज कुछ अटपटा सा मुझे लग रहा है पढ़ाने में, ठीक है, क्योंकि वन लाइनर वाला जब रहा था ना तो बड़े सारे सवाल आते हैं, खड़े होते हैं कि भाई हाल फिलहाल में ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये पढ़ा, एक रिवीजन होता है। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, रिवीजन आगे हो जाएगा, कोई समस्या नहीं। मुख्यमंत्री उद्यमी क्रांति योजना दोस्तों ये अभी किस राज्य सरकार द्वारा स्टार्ट किया गया, तो याद रखेगा ये मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया। दोस्तों जैसे उद्यमी क्रांति, इसमें क्या है ना कि जिस किसी परिवार की 12 लाख रुपए वार्षिक आय होगी, याद रखिएगा वो आ, मतलब यहां तक के वार्षिक आय यहां तक के जो होंगे दोस्तों वो लोग इसके पात्र होंगे, मतलब अगर इसके इसके ऊपर होंगे तो पात्र नहीं होंगे, इसके नीचे होने चाहिए दोस्तों तब पात्र होंगे। तो ऐसे लोगों को लोन मिलेगा। एमएसएमई आप जान ही रहे हैं, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय इसमें हाथ मिलाया हुआ है इनके साथ, ठीक है, ये भी याद रखेगा। इस मंत्रालय के मंत्री नारायण तूती राणे जी हैं और मध्य प्रदेश सरकार की बात करें तो वहां पर सीएम कौन है, शिवराज सिंह चौहान जी हैं, ये भी याद रखेगा। दोस्तों अभी हाल ही में बेरोजगारी दर आया था एक सवाल, ठीक है, आ, आ, हम लोग पढ़े थे कि सबसे कम बेरोजगारी दर ये किस राज्य की है, तो हम लोगों ने पढ़ा था दोस्तों छत्तीसगढ़ की। कहाँ की? छत्तीसगढ़ की बेरोजगारी दर दोस्तों सबसे कम है, कितना? तो हमने पढ़ा था पॉइंट सिक्स परसेंट है बेरोजगारी दर। ये तो नंबर एक पे था दोस्तों। नंबर दो पर दोस्तों याद रखेगा एमपी आता है जहां सबसे कम बेरोजगारी दर है, ये भी याद रखेगा, नंबर दो पर है सबसे कम बेरोजगारी दर मध्य प्रदेश में है। बाकी की बातें दोस्तों यहाँ लिखी गई हैं और सब कुछ बताया गया कि 12 लाख रुपए वार्षिक आय तक के जो परिवार होंगे वो यहाँ ऋण लेने के पात्र होंगे, तीन परसेंट ब्याज जो होगा सब्सिडी मिलेगा यहाँ पर, ये सारी बातें लिखी गई हैं। कह रहा NTPC national thermal power corporation ने किसके साथ मिलकर ग्रीन हाइड्रोजन को पाइप्ड प्राकृतिक गैस में मिलाने पर समझौता किया है? तो याद रखिएगा यह समझौता दो लोगों के मध्य हुआ है, एक तो एनटीपीसी है और एनटीपीसी ने समझौता किया है जीजीएल के साथ। जीजीएल क्या है दोस्तों? जीजीएल है याद रखिएगा गुजरात गैस लिमिटेड। क्या है? गुजरात गुजरात गैस लिमिटेड, ठीक है। तो याद रखिएगा गुजरात गैस लिमिटेड के साथ एनटीपीसी मिलकर के क्या करने जा रही है, ये ग्रीन हाइड्रोजन को पाइप्ड, ग्रीन हाइड्रोजन को पाइप्ड प्राकृतिक गैस में मिलाने जा रही है, ये आप याद रखिएगा। अभी हाइड्रोजन सम्मिश्रण के लिए दोस्तों एक प्लांट लगाया गया था, आपको याद होगा, हाइड्रोजन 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 सम्मिश्रण के लिए दोस्तों एक प्लांट लगाया गया था, सम्मिश्रण के लिए एक प्लांट लगाया गया था, आपको पता होगा, ये गेल ने लगाया था, gas authority of India limited ने। ये प्लांट दोस्तों इंदौर में लगा, कहाँ पे लगा, इंदौर में लगाया गया था, ये भी आप याद रखिएगा। इस तरह के भी सवाल बनते हैं, तो यहाँ पर फिलहाल याद रखिएगा ये जीजीएल हो जाएगा। बाकी TPL Tamil Nadu petro product limited का नाम सुना होगा, ठीक है, तो वो है। सीएनजी दोस्तों कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस है, ONGC oil and natural gas corporation है, ठीक है, ये सब तो यहाँ उत्तर नहीं होगा, याद रखिएगा। यहाँ पे आपका उत्तर हो जाएगा क्या, एनटीपीसी के साथ जो समझौता किया वो जीजीएल ने किया है, ठीक है। यहाँ लिखा है दोस्तों जीजीएल जो है दोस्तों भारत की सबसे बड़ी सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, जिसका परिचालन छह राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में हो रहा है। कुल तिरालीस जिलों में दोस्तों ये कार्यरत है वर्तमान में। इसी के साथ एनटीपीसी ये हाइड्रोजन सम्मिश्रण परियोजना पर ये काम कर रही है, ठीक है। तो ये सब याद रखेगा, ये आपके लिए अच्छा सवाल है, ठीक है। करा हाल ही में किसकी अध्यक्षता में सरकार ने सेमिकॉन इंडिया सलाहकार समिति के गठन को मंजूरी दिया है, ठीक है। तो आपको याद होगा दोस्तों सरकार जो है सात हजार करोड़ रुपए, जी हाँ दोस्तों सात हजार करोड़ रुपए ये सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में दोस्तों सेमीकंडक्टर सेमी कंडक्टर सेमीकंडक्टर चिप बनाने के क्षेत्र में दोस्तों ये जो चिप बनाने वाली कंपनी है दोस्तों इसके ऊपर खर्च करने वाली है। भारत में सेमीकंडक्टर चिप बनाने के लिए कौन सी कंपनी आगे आई है, तो याद रखिएगा वेदांता ग्रुप का नाम, नाम आपने सुना होगा, ये कंपनी आगे आई है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों इसी के लिए एक सलाहकार कमेटी बनाई गई है जिसके अध्यक्ष चुने गए वर्तमान में हमारे आईटी मंत्री हैं, नाम है अश्विनी वैष्णव। ये दोस्तों वर्तमान में वो भी हैं आपके रेल मंत्रालय के मंत्री भी हैं, ठीक है, और आईटी मंत्री भी हैं। तो इन्होंने दोस्तों इसकी अध्यक्षता किया है, मतलब इस यहाँ जो सलाहकार समिति बन रही है इसका जो गठन किया जा रहा है उसका अध्यक्ष कौन है, तो याद रखेगा अश्विनी वैष्णव जी हैं। राजीव चंद्रशेखर जी की बात करें दोस्तों तो ये उपाध्यक्ष हैं, याद रखेगा ये उपाध्यक्ष हैं। अच्छा, बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये भी आएगा कि सर एक और दो जहां ऑप्शन मिल जाए ये सही कर लीजिए, जिन्होंने ऐसा किया गलत हो जाएगा। याद रखेगा आपका सही जवाब क्या है, ऑप्शन नंबर एक आपका क्या होगा, सही उत्तर होगा, इसको भी आप याद रखेगा, ठीक है। बाकी की बातें फिर से कह रहा हूं दोस्तों, यहाँ पे लिखी गई हैं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। अगले सवाल पर आइए, करा भारत की कौन-कौन सी आईआईटी ऐसी हैं जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में शीर्ष हंड्रेड में शामिल हुई हैं। शीर्ष हंड्रेड में दोस्तों कौन-कौन शामिल हुई हैं, एक आईआईटी बॉम्बे शामिल हुआ है, एक आईआईटी दिल्ली शामिल हुआ है। याद रखिएगा ये दो आईआईटी ऐसी हैं दोस्तों जिनको अभी कहां शामिल किया गया है, ये वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टॉप हंड्रेड में। जाओ दोस्तों याद रखिएगा टॉप हंड्रेड में दोस्तों इन्हें शामिल किया गया है, ये आप याद रखिएगा। यहाँ कई सारी यूनिवर्सिटी और भी हैं जिनका चुनाव अलग-अलग चीज़ों में किया गया, तो चलिए उसके बारे में हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। पहले तो आप यही याद रखिएगा कि क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टॉप हंड्रेड में किन दो को शामिल किया गया है, ठीक है, और तब हम लोग आगे और भी पढ़ते हैं। देखिए ये कई सारी श्रेणियां हैं, जैसे कला और मानविकी में दोस्तों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को चुना गया, इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी में मैसाचुसेट्स यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी का नाम सुना होगा, जीव विज्ञान में हार्वर्ड का नाम सुना होगा, प्राकृतिक विज्ञान में मैसाचुसेट्स यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी है, सामाजिक विज्ञान में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, ठीक है। तो ये चुना गया दोस्तों अलग अलग, इसको भी याद रखेगा। बाकी की बातें यहाँ पे लिखी गई हैं। वैगनर ग्रुप दोस्तों अभी चर्चा में रहा दोस्तों, एक किस देश की एक निजी सैन्य कंपनी दोस्तों, एक तरह से भाड़े पर दोस्तों यहाँ सैनिक लाए जा रहे हैं। रूस और यूक्रेन के बीच में भी लड़ाई चल रहा दोस्तों, तो रूस जो है भाड़े पर सैनिकों को तैयार कर रहा है और उनको रूस भेज रहा है दोस्तों, कहां पर, यूक्रेन में भेज रहा है, उन्हीं को वैगनर ग्रुप नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? वैगनर ग्रुप। याद रखेगा यह रूस देश की एक निजी सैन्य कंपनी है दोस्तों, वो भी अब युद्ध में हिस्सेदार बनने जा रही है, तो याद रखेगा, ठीक है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी रूस यूक्रेन की लड़ाई में दोस्तों यूक्रेन में जो भारतीय फंसे थे उनको निकालने के लिए भारत ने कौन सा मिशन चलाया था, तो ऑपरेशन गंगा मिशन चलाया था। और भारत के चार कैबिनेट मिनिस्टर वो यूक्रेन के पड़ोसी देशों में गए हुए थे, जहां से भारतीयों को निकालने में उन्होंने काफी मदद किया, ठीक है। तो ये सारी बातें आप देख रहे हैं। बाकी वैगनर ग्रुप दोस्तों मैंने बताई दिया आपको इसके बारे में, ये आप ध्यान रखिएगा। आज दोस्तों वो सिंगल सिंगल क्वेश्चन वाली स्लाइड यहाँ पे नहीं, जिसकी वजह से करंट अफेयर में थोड़ा कम समय लगा, बट कोई बात नहीं। चलिए कभी ऐसा भी अगर मौका रहेगा, जैसे कभी होता है कि मैं स्टूडियो में नहीं रहता हूं या कम समय के लिए रहता हूं या अचानक से मुझे जाना पड़ता है तो बड़ी दिक्कत होती, तो इस तरह की क्लासें उस दिन मैनेज की जा सकती हैं, कि नहीं। कम से कम इससे क्या होगा कि Nitin sir जो क्लास बंक करते हैं वो बंक करने वाली उनकी आदत छूट जाएगी, है कि नहीं। थोड़ा सा सहयोग करिएगा, आप बताइएगा कमेंट करके कि कभी अगर ऐसा हुआ तो क्या इस तरह से काम चलाया जा सकता है। देखिए आपको पता है STUDY91 कभी काम नहीं चलाता है, ठीक है, कभी काम नहीं चलाता। आप देखते होंगे कि बहुत ऐसा नहीं हो हल्ला करके दिन भर में पचास वीडियो डालो, कोई मतलब नहीं। जितना पढ़ाओ ठोस पढ़ाओ, परीक्षा में आना चाहिए, विद्यार्थियों को गुमराह नहीं करना है, ठीक है। औरों की तरह नहीं कि खूब वीडियो बनाते गए बनाते गए, उनका कोई मतलब मतलब नहीं, अच्छा खराब कुछ भी दो, मतलब होना चाहिए। आप देखते होंगे करंट अफेयर की क्लास या कोई भी क्लास जब मैं आपकी लेता हूं तो बड़े शिद्दत के साथ लेता हूं, कोई टाइम पास वाला काम नहीं होता, नहीं यार कि काम चलाने के लिए कोई चीज कर लो, ठीक है। बाकी किताबें दोस्तों आइए आप परचेज करिए, भरोसे के साथ परचेज करिए, मजा आएगा। किताब देखिए, हजारों किताब आपने पढ़ा होगा, एक बार STUDY91 की किताब ही सही, एक बार पढ़ के देखिए, दिल खुश हो जाएगा, ठीक है। चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त होती है, मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much. ये हमारे हेल्पलाइन नंबर है, इन पर अगर कॉल करना चाहे तो कॉल करके किसी भी समस्या के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद, थैंक यू.